हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं पंडित Govind Ballabh Pant के विषय में। तो पंडित Govind Ballabh Pant का जन्म 10 सितंबर अठारह सौ सतासी को उत्तर भारत में उत्तराखंड के अल्मोड़ा ज़िले में खूंट नामक गांव में हुआ था। 1908 में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से विधि स्नातक बनने के बाद इन्होंने अल्मोड़ा में वकालत शुरू कर दी थी, परंतु राष्ट्रवादी होने के कारण वह जल्दी ही राजनीति में सक्रिय हो गए और सर्वप्रथम 1905, 1905 के बनारस कांग्रेस अधिवेशन में सम्मिलित भी हुए। इन्होंने पर्वतीय क्षेत्रों में चल रहे कूली बेगार प्रथा की कटु आलोचना की तथा उसके उसके समूल उन्मूलन का बीड़ा भी उठाया था। तो कूली बेगार प्रथा क्या है, आप अगर जानना चाहो तो मैं अगले टॉपिक में इसे लेके भी आऊँगा। तो इस कूली बेगार प्रथा की कटु आलोचना की तथा उसके समूल उन्मूलन का बीड़ा भी इन्होंने उठाया और 1923 में उत्तरी प्रांत की विधानसभा के लिए चुने जा चुने जाने के बाद ये 1927 में उत्तर प्रदेश कांग्रेस समिति के अध्यक्ष भी बनाए गए थे और नवंबर 1928 में साइमन कमीशन के विरोध में इन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ आ, साइमन कमीशन के विरोध में इन्होंने भाग भी लिया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ। तो 1931 में राष्ट्रीय कांग्रेस समिति के सदस्य भी बने और स्वतंत्रता आंदोलन के समय इन्होंने कई बार जेल की भी यात्रा की थी और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद वह उत्तर प्रदेश राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री भी बने थे और 1961 में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो पंडित बल्लभ पंडित Govind Ballabh Pant के ऊपर ये एक छोटा सा टॉपिक I hope आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल exam preparation को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।